यूट्यूबर मौसी की कहानियाँ में आपका स्वागत है। हम सुन रहे हैं हैरी पॉटर की कहानी, हैरी पॉटर और चेंबर ऑफ सीक्रेट्स। हमने अभी तक सुना हैरी और रॉन कार उड़ाकर हॉगवर्ट्स पहुँच जाते हैं और वहाँ पर उन्हें बहुत डांट पड़ती है। उसके बाद उन्हें स्कूल में रहने दिया जाता है। उनके डार्क आर्ट से डिफेंस के शिक्षक हैं गिल्डरॉय लॉकहार्ट, जो अपनी बड़ी प्रशंसा करते हैं और लड़कियों में बड़े लोकप्रिय हैं। अब आगे की कहानी सुनते हैं। अध्याय सात, बज्जात और अदृश्य आवाज़। अगले कुछ दिनों तक हैरी का बहुत सा समय इस काम में बीता कि जब भी वह गिल्डरॉय लॉकहार्ट को किसी गलियारे में आता देखता था तो वो उनकी नज़रों से बचकर छुप जाता था। कॉलिन क्रीवी से बचना इससे ज़्यादा मुश्किल काम था, क्योंकि उसे हैरी का पूरा टाइम टेबल याद था। कॉलिन को जीवन में सबसे ज़्यादा मज़ा इस बात में मिलता था कि वो दिन में छः सात बार हैरी से कहे, सब ठीक है हैरी, और बदले में ये जवाब सुने, हेलो कॉलिन। भले ही हैरी के इन शब्दों में उसकी चिढ़ स्पष्ट सुनाई दे रही हो। हेडविग अब भी कार दुर्घटना को लेकर नाराज़ थी और रॉन की छड़ी अब भी सही तरह से काम नहीं कर रही थी। शनिवार की सुबह को तो इसने हद कर दी जब ये सम्मोहन की क्लास में रॉन के हाथ से छूट गई और सीधे जाकर नाटे बूढ़े प्रोफेसर फ्लिटविक की आँखों के बीचों बीच में लगी। जहाँ छड़ी टकराई थी वहाँ तत्काल एक बड़ा हरा गूमड़ उभर आया। इस तरह एक के बाद एक कई बुरी घटनाओं को झेलने के बाद हैरी को खुशी हुई कि सप्ताह खत्म हो गया। वो रॉन और hermoine शनिवार की सुबह हैग्रिड के यहाँ जाने की योजना बना रहे थे। बहरहाल हैरी का इरादा सुबह जितने बजे उठने का था, गरुड़ द्वार की क्विडिच टीम के कप्तान ओलिवर वुड ने उसे उससे कुछ घंटे पहले ही हिलाकर उठा दिया। हैरी ने अलसाए अंदाज में पूछा, क्या हो गया? क्विडिच की प्रैक्टिस करना है, वुड ने कहा। चलो तैयार हो जाओ। हैरी ने अधखुली आँखों से खिड़की की तरफ़ देखा। गुलाबी और सुनहरे आसमान के पार धुंध की पतली परत दिख रही थी। अब जागने के बाद उसे यह समझ में नहीं आ रहा था कि वह चिड़ियों के इतने तेज शोर के बावजूद कैसे सोया था। ओलिवर, हैरी ने अस्फुट अंदाज में कहा, अभी तो सूरज भी नहीं उगा है। बिल्कुल, वुड बोला। वो सिक्स्थ ईयर का लंबा तगड़ा विद्यार्थी था और इस समय उसकी आँखों में उत्साह की चमक थी। यह हमारे नए ट्रेनिंग कार्यक्रम का हिस्सा है। तैयार हो जाओ, अपनी झाड़ू उठाओ और मैदान में आ जाओ, वुड ने जोश से कहा। बाकी किसी टीम ने अब तक प्रैक्टिस शुरू नहीं की है। यह काम इस साल सबसे पहले हम करेंगे। ऊँघते हुए और हल्के से कांपते हुए हैरी बिस्तर से नीचे उतरा और अपने क्विडिच के कपड़े खोजने लगा।
शाबाश, वुड बोला, पंद्रह मिनट में पिच पर मिलते हैं। अब जबकि हैरी को अपना लाल दुशाला मिल गया और उसने ठंड से बचने के लिए ऊपर से अपना चोगा भी डाल लिया तो उसने रॉन को एक चिट्ठी में घसीट कर लिखा कि वो कहाँ जा रहा है। इसके बाद वो हॉल की घुमावदार सीढ़ियों से नीचे उतरा। उसकी निम्बस 2000 उसके कंधे पर रखी थी। वो अभी तस्वीर के छेद तक ही पहुँचा था कि तभी पीछे से खटखट की आवाज़ हुई। हैरी ने पलट कर देखा कि कॉलिन क्रीवी घुमावदार सीढ़ियों पर भागता हुआ नीचे आ रहा था। उसके गले में कैमरा तेज़ी से झूल रहा था और वो अपने हाथ में कुछ पकड़े हुए था। मैंने किसी को सीढ़ियों पर तुम्हारा नाम लेते सुना था, हैरी। देखो, मेरे पास क्या है। मैंने फ़ोटो धुलवा लिए हैं। मैं तुम्हें फ़ोटो दिखाना चाहता था। हैरी ने अलसाए अंदाज से उस फ़ोटो को देखा जो कॉलिन ने उसकी नाक के नीचे बढ़ा रखा था। ब्लैक एंड वाइट फ़ोटो हिल रहा था। इसमें लॉकहार्ट किसी का हाथ कसकर खींच रहे थे। हैरी पहचान गया कि ये उसी का हाथ था। हैरी ये देखकर खुश हुआ कि फ़ोटो में वो जमकर संघर्ष कर रहा है और कैमरे के फ्रेम में आने से इनकार कर रहा है। फिर हैरी ने देखा कि लॉकहार्ट ने हार मान ली और वे हाँफते हुए तस्वीर के सफ़ेद कोने में गिर गए। कॉलिन ने उत्सुकता से पूछा, क्या तुम इस पर ऑटोग्राफ दे दोगे? नहीं, हैरी ने साफ़ मना कर दिया। उसने आसपास देखकर इस बात की तसल्ली कर ली कि कमरा सचमुच खाली था। माफ़ करना कॉलिन, मैं जरा जल्दी में हूँ, क्विडिच की प्रैक्टिस करने जाना है। वो तस्वीर के छेद में से बाहर निकलने लगा। अरे वाह, रुको, मैं भी चलता हूँ। मैंने पहले कभी क्विडिच नहीं देखा। कॉलिन उसके पीछे पीछे छेद से बाहर निकल आया। हैरी ने जल्दी से कहा, तुम बोर हो जाओगे। परंतु कॉलिन ने उसकी बात को अनसुना कर दिया। उसका चेहरा रोमांच से चमक रहा था। तुम पिछले सौ साल में किसी हाउस की तरफ़ से खेलने वाले सबसे कम उम्र के खिलाड़ी हो, है ना हैरी? कॉलिन ने उसके पास फुदकते हुए कहा, तुम बहुत अच्छा खेलते होगे। मैं कभी हवा में नहीं उड़ा हूँ। क्या यह मुश्किल होता है? क्या ये तुम्हारी खुद की झाड़ू है? क्या ये सबसे अच्छी झाड़ू है? हैरी नहीं जानता था कि कॉलिन से पीछा कैसे छुड़ाया जाए। वो बहुत ज़्यादा बड़बड़ करने वाली परछाई की तरह उसके पीछे लगा था। मुझे सचमुच नहीं पता कि क्विडिच क्या होता है, कॉलिन ने हाँफते हुए कहा। क्या ये सच है कि इसमें चार गेंदें होती हैं और उनमें से दो गेंदें खिलाड़ियों को उनकी झाड़ुओं पर से गिराने की कोशिश में चारों तरफ़ उड़ती रहती हैं? हाँ, हैरी ने भारी मन से कहा। अब उसने हारकर कॉलिन को क्विडिच के जटिल नियम समझाने का फैसला कर लिया। उन गेंदों को पहलवान कहते हैं। हर टीम में दो मारक होते हैं, जो पहलवानों को अपनी टीम के खिलाड़ियों से दूर रखने के लिए उन्हें अपने बल्लों से मारते हैं। फ्रेड और जॉर्ज गरुड़ द्वार के मारक हैं। और बाकी की गेंदें किस लिए होती हैं? कॉलिन ने पूछा। इस दौरान वो दो सीढ़ियाँ फिसलकर लड़खड़ा गया, क्योंकि वो मुँह खोलकर हैरी की तरफ़ देख रहा था। सबसे बड़ी लाल गेंद को तूफ़ान कहते हैं। इसे गोल किए जाते हैं। हर टीम में तीन धावक होते हैं जो तूफ़ान को एक दूसरे की तरफ़ फेंकते हैं और इसे पिच के छोर पर बने गोल पोस्ट के बीच से निकालने की कोशिश करते हैं। गोल पोस्ट यानी तीन ऊँचे खंभे जिनके कोनों पर रिंग लगे होते हैं और चौथी गेंद सुनहरी गेंद होती है। हैरी बोला, ये बहुत छोटी और बहुत ही तेज होती है और इसे पकड़ना मुश्किल होता है, परंतु खोजी को इसे पकड़ना ही होता है क्योंकि क्विडिच का मैच तब तक ख़त्म नहीं होता जब तक कि सुनहरी गेंद ना पकड़ ली जाए और जिस टीम का खोजी सुनहरी गेंद को पकड़ता है वो अपनी टीम के लिए डेढ़ सौ पॉइंट जीत लेता है। और तुम गरुड़ द्वार के खोजी हो, है ना? कॉलिन ने श्रद्धा भरे भाव से कहा। हाँ, हैरी बोला, जब वे महल से बाहर निकले और ओस में भीगी घास पर चलने लगे। और एक रक्षक भी होता है, ये गोल की रक्षा करता है। क्विडिच दरअसल बस इतना ही है, परंतु कॉलिन ने हैरी से सवाल पूछना बंद नहीं किया। वो ढलवा लान से क्विडिच की पिच तक हैरी से लगातार सवाल पूछता गया और हैरी उसे तभी पीछा छुड़ा पाया जब वो चेंजिंग रूम के पास पहुँच गया। पीछे से कॉलिन सुरीली आवाज़ में बोला, हैरी, मैं जाकर एक अच्छी सी जगह पर बैठ जाता हूँ। और वो तेज़ी से दर्शक दीर्घा की तरफ़ बढ़ गया। गरुड़ द्वार की बाकी टीम पहले ही चेंजिंग रूम में आ चुकी थी। वुड इकलौता खिलाड़ी था जो पूरी तरह जागा हुआ दिख रहा था। फ्रेड और जॉर्ज वीज़ली की आँखें फूली हुई थी तथा बाल बिखरे थे। वे फोर्थ ईयर की एलिसिया स्पिनेट के पास बैठे थे, जो अपने पीछे की दीवार से टिककर झपकी ले रही थी। उसकी साथी धावक कैटी बेल और एंजेलिना जॉनसन भी उनके ठीक सामने बैठी उबासियाँ ले रही थी। तो तुम आ गए हैरी? तुम्हें देर कैसे हो गई? वुड ने उसे देखते ही पूछा। अब पिच पर चलने से पहले मैं तुम लोगों से जल्दी से कुछ चर्चा करना चाहता हूँ, क्योंकि मैंने गर्मियों में एक बिल्कुल नया ट्रेनिंग प्रोग्राम तैयार किया है। मैं सोचता हूँ अगर हम इसके अनुसार खेलेंगे तो हमें जीतने से कोई नहीं रोक सकता। वुड के हाथ में क्विडिच की पिच का एक बड़ा चित्र था, जिस पर अलग अलग रंगों की स्याही से कई रेखाएँ, तीर और क्रॉस के निशान बने थे।
उसने अपनी छड़ी बाहर निकाली और बोर्ड को थपथपाया। तीर चित्र पर इल्लियों की तरह हिलने डुलने लगे। जब वुड अपनी नई रणनीति के बारे में भाषण देने लगा तो फ्रेड वीजली का सिर सीधे एलिसिया स्नेट के कंधे पर गिर गया और वो खर्राटे भरने लगा। पहले बोर्ड को समझाने में वुड को लगभग 20 मिनट लग गए, परंतु उसके नीचे एक और बोर्ड था और उसके नीचे तीसरा बोर्ड भी रखा था। जब वुड लगातार बोलता रहा तो हैरी की भी झपकी लग गई। तो वुड ने आखिरकार बहुत देर बाद हैरी को सुखद सपने से जगाया। जब हैरी ये सपना देख रहा था कि वो इस पल महल में नाश्ते में क्या खा रहा होगा, तभी वुड ने उससे पूछा, क्या सब पूरी बात समझ गए? कोई सवाल? मैं एक सवाल पूछना चाहता हूँ ओलिवर, जॉर्ज ने कहा, जो चौंक कर जाग गया था। तुम ये सब बातें हमें कल क्यों नहीं बता सकते थे जब हम जाग रहे थे? वुड ये सुनकर खुश नहीं हुआ। अब सब लोग ध्यान से ये बात सुन लें, उसने उन सबको गुस्से से घूरते हुए कहा। हमें पिछले साल क्विडिच कप जीतना चाहिए था। हमारी टीम सबसे अच्छी थी, परंतु दुर्भाग्य से कुछ ऐसी परिस्थितियाँ आ गईं जिन पर हमारा नियंत्रण नहीं था। हैरी अपराधी भाव से अपनी जगह पर कसमसाया। पिछले साल जब फाइनल मैच खेला जाने वाला था तब वो अस्पताल में बेहोश पड़ा था। इस वजह से गरुड़ द्वार का एक महत्वपूर्ण खिलाड़ी कम हो गया और उन्हें 300 सालों में सबसे बुरी हाल झेलनी पड़ी। वुड ने एक पल ठहरकर खुद को नियंत्रित किया। यह स्पष्ट था कि पिछली हार अब भी उसे यातना दे रही थी। तो इस साल हम पहले से ज़्यादा कड़ी मेहनत करेंगे। ठीक है, अब हम चलते हैं और अपनी नई योजना के हिसाब से प्रैक्टिस करते हैं, वुड चीखा। उसने अपनी झाड़ू उठाई और सबसे पहले चेंजिंग रूम से बाहर निकला। अब भी उबासी लेती हुई बाकी की टीम डगमगाते कदमों से उसके पीछे पीछे चल दी। वे लोग चेंजिंग रूम में इतनी ज़्यादा देर तक रहे थे कि अब सूरज पूरी तरह निकल आया था। हालाँकि धुंध के अवशेष अब भी स्टेडियम की घास पर दिख रहे थे। जब हैरी चलकर पिच पर पहुँचा तो उसने रॉन और hermoine को स्टैंड में बैठे देखा। तुम्हारा खेल अभी तक खत्म नहीं हुआ? रॉन ने अविश्वास से पूछा। अभी तो शुरू भी नहीं हुआ है, हैरी बोला। वो ईर्ष्या से टोस्ट और जैम को देख रहा था जो रॉन और hermoine बड़े हॉल से लेकर आए थे। वुड हमें नई रणनीतियां सिखा रहा था। फिर वो अपनी झाड़ू पर चढ़ गया और जमीन पर पैर मारकर हवा में ऊपर उठा। सुबह की ठंडी हवा उसके चेहरे पर पड़ी और इसने उसे वुड के लंबे भाषण से ज़्यादा असरदार तरीके से जगा दिया। क्विडिच पिच पर वापस लौटना बहुत अद्भुत अनुभव था। फ्रेड और जॉर्ज के साथ रेस लगाते हुए वो पूरी गति से स्टेडियम के चारों ओर उड़ा। जब वे कोने पर मुड़े तो फ्रेड ने पूछा, ये अजीब सी क्लिक की आवाज़ कैसी है? हैरी ने दर्शक दीर्घा में देखा। कॉलिन बहुत ऊँची सीट पर बैठा था। उसका कैमरा ऊपर की तरफ़ था और वो एक के बाद एक धड़ाधड़ तस्वीरें ले रहा था, जिसकी आवाज़ खाली स्टेडियम में अजीब तेज़ी से गूंज रही थी। कॉलिन तीखी आवाज़ में चिल्लाया, इस तरफ़ देखो हैरी, इस तरफ़। फ्रेड ने पूछा, वो कौन है? पता नहीं, हैरी ने झूठ बोल दिया और अपनी रफ्तार तेज कर दी, जो उसे कॉलिन से उतनी दूर ले गई जितनी दूर जाना संभव था। जब वुड हवा को चीरते हुए उनकी तरफ़ आया तो उसने त्योरियाँ चढ़ाकर कहा, ये क्या हो रहा है? वो फ़र्स्ट ईयर का छात्र तस्वीरें क्यों ले रहा है? मुझे ये अच्छा नहीं लग रहा है। हो सकता है वो नाग शक्ति का जासूस हो जो हमारे नए ट्रेनिंग प्रोग्राम के बारे में पता लगाने की कोशिश कर रहा हो। वो गरुड़ द्वार में है, हैरी तत्काल बोला, और नाग शक्ति को किसी जासूस की ज़रूरत नहीं है, ओलिवर, जॉर्ज ने कहा। वुड ने चिढ़ते हुए पूछा, तुम ऐसा कैसे कह सकते हो? क्योंकि वे खुद यहाँ मौजूद हैं, जॉर्ज ने ज़मीन की तरफ़ इशारा करते हुए कहा। हरे दुशालों में कुछ लोग अपने हाथों में जादुई झाड़ू लेकर पिच पर चल रहे थे। मुझे यकीन नहीं हो रहा है, वुड ने गुस्से में फुफकारते हुए कहा। आज के लिए पिच मैंने ली है, हम इस बारे में देखते हैं। वो तेज़ी से ज़मीन पर उतरा। गुस्से में वो थोड़ी ज़्यादा ही तेज़ी से ज़मीन से टकराया, इसलिए उतरते समय वो थोड़ा लड़खड़ा गया। हैरी, फ्रेड और जॉर्ज भी उसके पीछे उतर आए। फ्लिंट, वुड नाग शक्ति के कप्तान की तरफ़ देखकर गरजा, यह हमारी प्रैक्टिस का समय है। हमने आज के लिए पिच खास तौर पर ली है। अब आप लोग यहाँ से जा सकते हैं। मार्कस फ्लिंट देखने में वुड से भी तगड़ा था। उसके चेहरे पर दैत्यों जैसी चालाकी का भाव उभरा जब उसने जवाब दिया, हम सबके लिए पर्याप्त जगह है वुड। एंजेलिना, एलिसिया और केटी भी वहाँ आ गई। नाग शक्ति की टीम में कोई लड़की नहीं थी। पूरी टीम कंधे से कंधा मिलाकर गरुड़ द्वार के ठीक सामने खड़ी हो गई।
रॉन के लिए भोंपू आया है।
परंतु मैंने पिच बुक की है, वुड ने गुस्से में थूकते हुए कहा।
कार चुरा कर ले गए। अगर तुम्हें स्कूल से निकाल भी दिया जाता तब भी मुझे हैरानी नहीं होती।
मैंने पिच बुक की है। आह, फ्लिंट बोला, परंतु मेरे पास प्रोफेसर स्नेप की विशेष अनुमति है।
जब तक तुम मेरी पकड़ में नहीं आते हो तब तक खैर मनाओ।
मैं प्रोफेसर एस स्नेप नाग शक्ति की टीम को आज क्विडिच पिच पर प्रैक्टिस करने की अनुमति देता हूँ ताकि वे अपने नए खोजी को प्रशिक्षण दे सकें।
मुझे नहीं लगता तुमने इस बारे में जरा भी सोचा होगा कि कार को गायब देखकर तुम्हारे पिता और मुझे कैसा लगा होगा। कल रात को डम्बलडोर का खत आया।
तुम्हें नया खोजी मिल गया? वुड ने मूल मुद्दे से दूर जाते हुए पूछा।
मुझे लग रहा था कि तुम्हारे डैडी तो शर्म से मर जाएँगे।
कहाँ? और उनके सामने खड़े छह बड़े लड़कों के पीछे से सातवां छोटा लड़का निकला, जिसके पीले और नुकीले चेहरे का रोम रोम मुस्कुरा रहा था।
हमने तुम्हें ऐसे संस्कार नहीं दिए थे जो तुम इस तरह का व्यवहार करो। तुम्हारी और हैरी दोनों की जान भी जा सकती थी।
वो ड्रैको malfoy था।
तुमने ये बहुत गलत काम किया।
कहीं तुम लूसियस malfoy के बेटे तो नहीं हो?
ऑफ़िस में तुम्हारे डैडी की जाँच चल रही है।
फ्रेड ने malfoy को नापसंदगी के भाव से देखते हुए पूछा।
ये सब तुम्हारी गलती की वजह से हुआ है। अब अगर तुमने एक भी गलत कदम उठाया तो हम कान पकड़कर तुम्हें स्कूल से घर ले आएँगे।
अजीब बात है कि तुमने ड्रैको के डैडी का नाम लिया, फ्लिंट ने कहा, जब नाग शक्ति की पूरी टीम दांत निकालकर मुस्कुराने लगी। मैं दिखाता हूँ कि उन्होंने नाग शक्ति की टीम को कितनी उदारता से तोहफा दिया है। उन सातों ने अपनी झाड़ुएँ आगे की। सुबह की धूप में गरुड़ द्वार के खिलाड़ियों की नाक के नीचे सात बेहद चमकदार और बिल्कुल नए हैंडल चमकने लगे, जिन पर सुंदर सुनहरे अक्षरों में लिखा था, निम्बस 2001।
बिल्कुल नया मॉडल है, अभी पिछले महीने ही आया है, फ्लिंट ने लापरवाही से कहते हुए अपनी झाड़ू के सिरे का धूल का एक कण साफ किया। मुझे विश्वास है कि ये पुरानी 2000 सीरीज से काफ़ी तेज है और जहाँ तक पुरानी क्लीन स्वीप झाड़ू का सवाल है, उसने फ्रेड और जॉर्ज की तरफ गंदे तरीके से देखते हुए कहा, जिनके हाथ में क्लीन स्वीप फाइव झाड़ू थी, उसे तो ये बिल्कुल साफ कर देती है। एक पल के लिए तो गरुड़ द्वार की टीम के किसी भी खिलाड़ी की समझ में नहीं आया कि क्या कहा जाए। malfoy इतने ज़्यादा दांत दिखा रहा था कि उसकी ठंडी आंखें बहुत छोटी होकर छेद के बराबर दिखने लगी थी। अरे देखो, पिच पर कब्जा, फ्लिंट बोला। रॉन और hermoine घास का मैदान पार करके ये देखने आ रहे थे कि क्या हो रहा है। क्या हो रहा है? रॉन ने हैरी से पूछा। तुम खेल क्यों नहीं रहे हो और ये यहाँ क्या कर रहे हैं? वो malfoy की तरफ देख रहा था, जिसने नाग शक्ति की क्विडिच टीम का दुशाला पहन रखा था। मैं नाग शक्ति का नया खोजी हूँ वीज़ली, malfoy गर्व से बोला। सब उन झाड़ुओं को हसरत से देख रहे हैं जो मेरे डैडी ने हमारी टीम को दी हैं। रॉन का मुंह खुला रह गया जब उसने अपने सामने सात बेहतरीन झाड़ुएं देखी। अच्छी हैं, है ना? malfoy रेशमी अंदाज में बोला, परंतु शायद गरुड़ द्वार की टीम भी चंदा इकट्ठा करके नई झाड़ुएं खरीद सकती है। तुम लोग अपनी क्लीन स्वीप फाइव झाड़ुओं को बेच सकते हो और मुझे उम्मीद है कि कोई संग्रहालय उन्हें खरीद लेगा। नाग शक्ति की पूरी टीम ठहाके लगाने लगी। कम से कम गरुड़ द्वार का कोई भी खिलाड़ी रिश्वत देकर टीम में नहीं आया है, सब अपनी काबिलियत के दम पर आए हैं, hermoine ने तेजी से कहा। malfoy के चेहरे का गर्वीला अंदाज डगमगाने लगा। तुम्हारी राय किसने पूछी थी, घटिया मक्कार बच्चा, उसने थूक दिया। हैरी को तत्काल समझ में आ गया कि malfoy ने कोई सचमुच बुरी बात कह दी थी, क्योंकि उसके शब्दों पर एकदम बवाल मच गया। फ्लिंट को तेजी से malfoy के सामने आना पड़ा ताकि फ्रेड और जॉर्ज को उस पर कूदने से रोका जा सके। एलिसिया चीखी, तुम्हारी हिम्मत कैसे हुई? और रॉन ने दुशाले में हाथ डालकर अपनी छड़ी निकाली और चिल्लाया, तुम्हें इसकी सजा मिलेगी malfoy. और उसने फ्लिंट की बाह के नीचे से जादुई छड़ी निकालकर malfoy के चेहरे के सामने कर दी। स्टेडियम में एक जोरदार धमाके की आवाज़ गूंजी और रॉन की छड़ी के गलत छोर से हरी रोशनी बाहर निकली। ये रोशनी रॉन के पेट से टकराई और उसे घास पर पीछे की ओर ढकेल कर गिरा दिया। रॉन, रॉन, तुम ठीक तो हो? hermoine चिल्लाई। रॉन ने बोलने के लिए अपना मुंह खोला, परंतु शब्द बाहर नहीं निकले। इसके बजाय उसे एक जोरदार डकार आई और कई घोंघे उसके मुंह से बाहर निकलकर उसकी गोद में आ गिरे। नाग शक्ति के खिलाड़ियों का हंसी के मारे बुरा हाल था। फ्लिंट हंसते हंसते दोहरा हो गया था और सहारे के लिए अपनी नई झाड़ू पर टिका हुआ था। malfoy के दोनों हाथ और दोनों पैर ज़मीन पर थे तथा वो अपनी मुट्ठी से ज़मीन ठोक रहा था। गरुड़ द्वार के खिलाड़ी रॉन के आसपास इकट्ठे हो गए थे, जिसके मुँह से डकार के साथ चमकते बड़े घोंघे बाहर निकलते जा रहे थे। ऐसा लग रहा था कि कोई भी उसे छूना नहीं चाहता था। बेहतर होगा कि हम उसे हैग्रिड के यहाँ ले चलें, उसका घर सबसे पास है, हैरी ने hermoine से कहा, जिसने बहादुरी से सिर हिलाया। उन दोनों ने रॉन को हाथ पकड़कर उठाया। क्या हुआ हैरी, क्या हुआ? क्या वो बीमार है? परंतु तुम उसे ठीक कर दोगे, है ना? कॉलिन अपनी सीट से दौड़कर नीचे उतर आया था और जब वो पिच से दूर जाने लगे तो वो उनके आसपास ही नाचता रहा। रॉन ने एक लंबी सांस छोड़ी और उसके मुँह से कई घोंघे निकलकर टपक गए। ऊ ऊ ऊ कॉलिन ने मंत्रमुग्ध होकर अपना कैमरा उठाया। क्या तुम उसे स्थिर पकड़े रख सकते हो हैरी? रास्ते से हट जाओ कॉलिन, हैरी ने गुस्से से कहा। वो और hermoine सहारा देकर रॉन को स्टेडियम से बाहर ले गए। फिर वे अंधेरे जंगल की तरफ़ वाले मैदान को पार करने लगे। जब हैग्रिड का घर नज़र आने लगा तो hermoine बोली, बस वहाँ पहुँच ही गए रॉन, तुम एक मिनट में ठीक हो जाओगे, बस पहुँच ही गए। वे हैग्रिड के घर से बीस फुट की दूरी पर होंगे तभी उसके घर का दरवाज़ा खुला, परंतु दरवाजे से बाहर निकलने वाला व्यक्ति हैग्रिड नहीं था। बहुत हल्के बैंगनी रंग का दुशाला पहने गिल्डरॉय लॉकहार्ट तेज कदमों से बाहर निकले। जल्दी से इसके पीछे छुप जाओ, हैरी ने फुसफुसाते हुए कहा और रॉन को घसीटकर पास वाली झाड़ी के पीछे कर लिया। hermoine को भी मन मारकर उनके पीछे आना पड़ा। ये बहुत आसान है, बशर्ते तुम्हें पता हो कि इसे कैसे किया जाता है, लॉकहार्ट हैग्रिड से ज़ोर से बोल रहा था। अगर तुम्हें मदद की ज़रूरत हो तो तुम जानते हो कि मैं कहाँ मिलूँगा। मैं तुम्हें अपनी एक पुस्तक भिजवा दूँगा। मुझे हैरानी है कि तुमने अब तक मेरी एक भी किताब नहीं पढ़ी है। मैं आज रात को एक पुस्तक पर ऑटोग्राफ देकर उसे भिजवा दूँगा। अच्छा, अलविदा। और वे तेज कदमों से महल की तरफ़ चल दिए। हैरी ने तब तक इंतज़ार किया जब तक लॉकहार्ट ओझल नहीं हो गए। फिर उसने रॉन को झाड़ी से बाहर खींचा और हैग्रिड के सामने वाले दरवाजे तक ले गया। उन्होंने जल्दी से दरवाज़ा खटखटाया। हैग्रिड ने तुरंत दरवाज़ा खोला। वो बहुत चिड़चिड़ा दिख रहा था, परंतु जैसे ही उसने देखा कि बाहर कौन था, उसके चेहरे पर चमक आ गई। सोच रहा था कि तुम लोग हमसे मिलने जाने कब आओगे? अंदर आओ, अंदर आओ। जब तुमने दरवाज़ा खटखटाया तो हमें लगा कि शायद प्रोफेसर लॉकहार्ट दोबारा लौट आए हैं। हैरी और hermoine ने चौखट पार करने में रॉन की मदद की। अब वे अंदर पहुँच चुके थे। हैग्रिड के घर में एक ही कमरा था, जिसके एक कोने में बड़ा बिस्तर था और दूसरे कोने में चटक आग दहक रही थी। हैरी ने रॉन को कुर्सी पर बिठाते हुए हैग्रिड को ये बताया कि रॉन के मुँह से घोंघे निकल रहे हैं, परंतु इस बात से हैग्रिड जरा भी विचलित नहीं हुआ। अंदर रहने से तो अच्छा है कि बाहर निकल जाएँ, उसने खुशी से कहा और रॉन के सामने तांबे का एक बड़ा कूड़ादान रख दिया। उन्हें बाहर निकाल दो रॉन, मैं नहीं सोचती कि उनके खत्म होने का इंतजार करने के अलावा कुछ किया जा सकता है, hermoine ने चिंता से कहा जब उसने रॉन को कूड़ेदान पर झुकते देखा।
इस श्राप देने वाले मंत्र को पढ़ना सर्वश्रेष्ठ परिस्थितियों में भी मुश्किल है। पर टूटी छड़ी के साथ तो हैग्रिड फुर्ती से इधर उधर घूम रहा था और उनके लिए चाय बना रहा था। उसका बड़ा शिकारी कुत्ता फैंग हैरी के ऊपर लार टपका रहा था। हैग्रिड लॉकहार्ट तुमसे क्या कह रहे थे? हैरी ने फैंग का कान खुजाते हुए पूछा। हमें सिखा रहा था कि खतरनाक जल बेताल को कुएँ से बाहर कैसे निकाला जाए। हैग्रिड ने गुर्राते हुए अपनी टेबल से आधे पंख नुचे हुए मुर्गे को हटाया तथा केतली नीचे रख दी, जैसे हम ये करना नहीं जानते हों। और किसी खतरनाक परी के बारे में अनाप शनाप बक रहा था जिसे उसने भगाया था। अगर उसका कहा एक शब्द भी सच है तो हम अपनी केतली खा जाएँगे। हैग्रिड हॉगवर्ट्स के किसी टीचर की बुराई नहीं करता था। इसीलिए हैरी ने उसकी तरफ़ हैरानी से देखा। बहरहाल, hermoine ने सामान्य से ज़्यादा ऊँची आवाज़ में कहा, मुझे लगता है कि तुम थोड़ा अन्याय कर रहे हो। ज़ाहिर है, प्रोफेसर डम्बलडोर ने उन्हें इस काम के लिए सर्वश्रेष्ठ व्यक्ति माना है। वो इस काम के लिए इकलौता व्यक्ति था। हैग्रिड ने उनकी तरफ़ ट्रिकल टॉफी की प्लेट बढ़ाते हुए कहा, जबकि रॉन फचाफच की आवाज़ निकालते हुए कूड़ेदान में कफ गिराता रहा। और हमारा मतलब है इकलौता गुप्त कलाओं से रक्षा के लिए टीचर के पद के लिए कोई मिल ही नहीं रहा था। देखो, लोग यहाँ आने के लिए बहुत उत्सुक नहीं है। वो ये सोचने लगे हैं कि ये पद शापित है। अब तक कोई भी लंबे समय तक यहाँ नहीं टिक पाया है। तो अब हमें बताओ, हैग्रिड ने रॉन की तरफ़ सिर घुमाते हुए कहा, रॉन किसे श्राप दे रहा था? malfoy ने hermoine को कुछ कहा था। वो सचमुच बुरी बात रही होगी, क्योंकि उसे सुनकर सब गुस्से से पागल हो गए थे। वो सचमुच बुरी बात थी, रॉन ने टेबल के ऊपर सिर उठाते हुए भर्राई आवाज़ में कहा। वो पीला और पसीना पसीना हो रहा था। malfoy ने उसे बच्चात कहा, हैग्रिड। रॉन अचानक गोता लगाकर ओझल हो गया जब उसे घोंघों की नई लहर आती महसूस हुई। हैग्रिड को ये सुनकर गहरा धक्का लगा। उसने गुर्राते हुए hermoine से कहा, उसने ऐसा कहा? हाँ, वो बोली, परंतु मैं नहीं जानती इसका क्या मतलब है। वैसे मुझे ये तो लगा कि ये गाली थी। ये उसके दिमाग में आने वाली सबसे अपमानजनक बात है, रॉन ने अपना सिर दोबारा उठाते हुए कहा और हाँफते हुए कहा, बज्जात एक सचमुच गंदी गाली है जो मगलुओं के यहाँ पैदा होने वाले व्यक्ति को दी जाती है। मगलू यानी ऐसे लोग जो जादू ना जानते हों। कुछ ऐसे जादूगर हैं जैसे malfoy परिवार, जो लोग सोचते हैं कि वे बाकी सब लोगों से बेहतर है क्योंकि उनका खून शुद्ध है। उसने एक छोटी डकार ली और इस बार सिर्फ़ एक घोंघा उसके फैले हुए हाथ पर गिरा। उसने इसे कूड़ेदान में डाला और आगे कहा, मेरा मतलब है बाकी जादूगर जानते हैं कि इससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता। नेविल लॉन्गबॉटम को तो देखो, उसका खून शुद्ध है।
फिर भी वो कढ़ाई को ठीक तरह से नहीं रख सकता है और ऐसा कोई मंत्र नहीं जो हमारी hermoine नहीं पढ़ सकती, हैग्रिड गर्व से बोला, जिससे hermoine के चेहरे पर गुलाबी रंग की चमक आ गई। किसी को भी बज्जात कहना बहुत अपमानजनक बात है, रॉन अपने कांपते हाथ से भौं का पसीना पोंछते हुए बोला। गंदा खून, घटिया खून, ये पागलपन है। आज के अधिकांश जादूगरों का खून वैसे भी पूरी तरह शुद्ध नहीं बचा है। अगर हमने मगलुओं से शादी नहीं की होती तो हम लोग कब के खत्म हो चुके होते। उसने उबकाई ली और वो एक बार फिर ओझल हो गया। अच्छा रॉन, मैं तुम्हें दोष नहीं देता कि तुमने उसे श्राप देने की कोशिश की, हैग्रिड ने कूड़ेदान में गिरते घोंघों की आवाज़ से ऊँची आवाज़ में कहा, परंतु शायद यह अच्छा ही हुआ कि तुम्हारी टूटी छड़ी की वजह से तुम्हारा शाप उलट गया। अगर तुमने malfoy को शाप दे दिया होता तो हमें लगता है कि लूसियस malfoy भागकर स्कूल आ जाता। कम से कम तुम मुश्किल में तो नहीं फंसे। हैरी इस बात की तरफ़ इशारा करना चाहता था कि मुँह से गिरते घोंघों से बड़ी और मुश्किल बात कौन सी होगी, परंतु वो ऐसा कर नहीं पाया। हैग्रिड की ट्रिकल टॉफी ने उसके जबड़ों को चिपका दिया था। हैरी, हैग्रिड अचानक बोला, जैसे उसके मन में अचानक ये विचार आया हो, तुमसे एक बात पर झगड़ना है। हमने सुना है कि तुम ऑटोग्राफ वाले फोटो बांट रहे हो। ऐसा कैसे हो गया कि हमें अब तक एक भी नहीं मिला? गुस्से से हैरी ने अपने दांत अलग अलग कर लिए। मैं ऑटोग्राफ वाले फोटो नहीं बांट रहा हूँ, उसने गर्मी से कहा। अगर लॉकहार्ट अब भी ये अफवाह फैला रहे हैं। परंतु तभी उसने देखा हैग्रिड हंस रहा था। हम तो सिर्फ मजाक कर रहे थे, वो बोला, और उसने हल्के से हैरी की पीठ थपथपाई। यह प्यार भरी थपकी भी इतनी जोरदार थी कि इससे हैरी का चेहरा टेबल से टकरा गया। हम जानते थे कि तुम सचमुच ऐसा नहीं कर रहे हो। हमने लॉकहार्ट को बताया कि तुम्हें ऐसा करने की जरूरत नहीं है। तुम बिना कोशिश किए ही उनसे ज़्यादा मशहूर हो। शर्त लगा सकता हूँ कि उन्हें ये बात पसंद नहीं आई होगी, हैरी ने दोबारा ठीक से बैठते हुए और अपनी ठुड्डी मलते हुए कहा। हमें नहीं लगता कि पसंद आई थी, हैरी बोला, और उसकी आँखें चमक रही थी। और जब हमने उसे बताया कि हमने उसकी एक भी किताब नहीं पढ़ी है तो उसने यहाँ से जाने का फैसला कर लिया। ट्रिकल टॉफी लो रॉन, उसने आगे कहा, जब रॉन दोबारा प्रकट हुआ। नहीं धन्यवाद, रॉन ने कमजोरी से कहा, बेहतर होगा कि ये जोखिम ना लूं। जब हैरी और hermoine ने अपनी चाय खत्म कर ली तो हैग्रिड बोला, तुम लोग चलकर देखो तो सही हम क्या उगा रहे हैं। हैग्रिड के घर के पीछे वाली सब्जियों के छोटे बगीचे में दर्जन भर बड़े कद्दू लगे थे। हैरी ने आज तक इतने बड़े कद्दू नहीं देखे थे। हर कद्दू किसी बड़ी चट्टान के आकार का था। अच्छी तरह बड़े हो रहे हैं, है ना? हैग्रिड ने खुश होते हुए कहा। उन्हें हैलोवीन की दावत के लिए तैयार कर रहे हैं, तब तक पर्याप्त बड़े हो जाना चाहिए। हैरी ने पूछा, तुम इनमें क्या डाल रहे हो? हैग्रिड ने अपने कंधों के ऊपर से झांक कर देखा कि आसपास कोई और तो नहीं है। फिर वो बोला, देखो, हम उन्हें, तुम जानते हो, थोड़ी मदद दे रहे हैं।
हैरी ने देखा कि हैग्रिड की फूलों वाली गुलाबी छतरी घर की पिछली दीवार से टिकी हुई थी। हैरी के पास पहले से ही इस बात पर विश्वास करने के कारण थे कि ये छतरी जितनी साधारण दिखती है, उतनी है नहीं। दरअसल उसे ये प्रबल आभास हो चुका था कि इसके भीतर हैग्रिड की स्कूल की पुरानी जादुई छड़ी छुपी थी। हैग्रिड को जादू करने की इजाज़त नहीं थी। उसे थर्ड ईयर में हॉगवर्ट्स से निकाल दिया गया था। परंतु हैरी इसका कारण नहीं जान पाया था। जब भी इस मामले को उठाया जाता था तो हैग्रिड ज़ोर से अपना गला साफ़ करने लगता था और रहस्यमय रूप से बहरा हो जाता था जब तक कि विषय नहीं बदल जाता था। आज हैरी, रॉन और hermoine को हैग्रिड के पास ही छोड़ देते हैं। अगले भाग में सुनेंगे कि वो कौन सी ऐसी आवाज़ें थीं जो हैरी को सुनाई दे रही थी और हैरी को सुनना नहीं चाहिए था। तब तक आप बने रहिए यूट्यूबर मौसी की कहानियाँ के साथ और सुनते रहिए मज़ेदार कहानियाँ। हाँ, चैनल को सब्सक्राइब करना और वीडियो को लाइक करना बिल्कुल मत भूलिएगा। फिर मिलेंगे। Thank you.